विशुकप शुरू होने में बस अप चंद महीनों का ही समय बचा है ऐसे में हर टीम अपना सही विनिंग कॉम्बिनेशन बनाने में लगी हुई है अगर विशुकप को देख कर की जाए तो टीम इंडिया को विशुकप की प्रबल दावेदारों में से एक माना जा रहा है ऐसे में मौझूदा समय में टीम इंडिया के पूर्फ कप्तान महेंदर सिंग धोनी ने विशुकप 2019 को लेकर बड़ा बयान दिया है जिहां खबरों की माने तो दोनी ने कहा कि अगर मौझूदा समय में सभी 10 टीमों को देखा जाए तो टीम इंडिया सबसे बहतर संतुलन के साथ सबसे बहतर टीम नजर आती है विशुकप जीतने की दोनी ने कहा कि अगर प्रबल दावेदारों की बात की जाए तो टिम इंडिया ही एक ऐसी टीम है जो इस विशुकप को लिफ्ट कर सकती है क्योंकि टिम इंडिया के पास अच्छा बोलिंग कॉबिनेशन है साथ ही टिम इंडिया के बल्लेबास भी उस शेली से हैं जो किसी भ सारी खेल सकते हैं ऐसे में अब देखना दिल्चस्प होगा कि दोनी का बयान क्या 2019 विशुकप टिम इंडिया को दिला पाता है नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स डेस्स से अभिलाश की रिपोर्ट